A K T U U P T U counselling की जो फुल प्रोसीजर हमारी वीडियो है, जिस पे यार ऑलरेडी तेरह हज़ार से ज़्यादा व्यूज़ क्रॉस कर चुके हैं। काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट के कमेंट्स एंड मैसेजेज आ रहे हैं कि क्या sir U P T U A K T U की जेईई मेन की बीटेक काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है या फिर नहीं, और स्टार्ट ये आखिर कब तक हो सकती है। तो आज की वीडियो में हम इस पर आपका डाउट क्लियर करने वाले हैं। इसके साथ साथ काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट के ये डाउट आ रहे थे कि यार मेरा एक लाख रैंक है, दो लाख रैंक है, तीन लाख रैंक है, तो क्या कोई मुझे अच्छा कॉलेज मिल पाएगा या फिर नहीं। क्या ए के टी यू में सर मेरा पचहत्तर परसेंट बोर्ड एग्जाम्स में नहीं आया है तो कोई ऐसा रूल है कि यार यहाँ पे आप आप लोग अप्लाई नहीं कर सकते काउंसलिंग में, या फिर आपका एडमिशन कहीं कैंसिल ना हो जाए। ये सारा डाउट यार आपका आज की इस वीडियो में क्लियर होने वाला है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं सो हेलो एंड नमस्ते, मेरा नाम है rituraj singh, मैं करंटली बीटेक फाइनल ईयर का स्टूडेंट हूँ। मेरा जो कॉलेज है वो है गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज बिजनौर, और मैं पिछले चार साल से यार यूट्यूब पे गाइड कर रहा हूँ ए के टी यू के रिगार्डिंग भी, जो कि आप मेरी प्रीवियस वीडियोस भी जाकर चैनल्स पे देख सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पे कि यार आपकी जो काउंसलिंग है वो आखिर कब से स्टार्ट हो सकती है और इसके रिगार्डिंग क्या लेटेस्ट अपडेट आया हुआ है। अगर हम ए के टी यू की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके अकॉर्डिंग बात करें तो ये जो आपकी वेबसाइट है लास्ट टाइम पे अगर हम देखें तो आपकी सत्रह मई को ये अपडेट हुआ है। एंड वही अगर हम बात करें जो आपकी काउंसलिंग है, चूँकि आपकी जो भी वेबसाइट अपडेट होती है तो उस पर बहुत सारा जो अंडर का चीज़ें होती है, लाइक आपके जो शेड्यूल है, सीट मैट्रिक्स है, एंड बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे आपकी अपडेट की जाती है, इंफॉर्मेशन बुलेटिन है, एंड भी बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे आपकी अपडेट एंड मॉडिफाई की जाती है, राइट। तो इसमें थोड़ा सा टाइमिंग लगता है। बट अगर हम बात करें, जैसा कि आपको मैंने ऑलरेडी बताया था कि मेरे बहुत सारे ऐसे जो कनेक्शन हैं जो ऑलरेडी ए के टी यू में वर्क कर रहे हैं, जो टीचर्स हैं, तो उनके अकॉर्डिंग यही चीज़ें अभी पता चल रही है कि फ़िलहाल में तो इस महीने तो चांसेस बहुत ही कम है। जो आपके मोस्ट एक्सपेक्टेड चांसेस हैं कि आपकी जो काउंसलिंग है वो आपकी स्टार्ट हो सकती है किस महीने में, जून के फर्स्ट या फिर सेकेंड वीक तक। इसका एक और जो वैलिड रीजन्स है, जैस, जैसा कि आपको पता होगा कि ए के टी यू में बहुत सारे कोर्सेज होते हैं, जैसे कि आपका बी फार्मा हुआ, एम सी ए हुआ, एम बी ए हुआ, बहुत सारे ऐसे कोर्सेज होते हैं, राइट, जिसका admission C U E T counselling के थ्रू होता है। सी यू ई टी का जो रिजल्ट आएगा सॉरी, उसके थ्रू वहाँ पे अलग काउंसलिंग, सेपरेट काउंसलिंग होती है, तो वो भी हो सकता है एक बिग फैक्टर है। हालांकि आपकी जो बीटेक की काउंसलिंग है पिछले दो तीन सालों से वो आपकी सेपरेट कराई जा रही है और अदर काउंसलिंग आपकी अलग उसका शेड्यूल आता है, तो ये मैंने बता दिया। अब कई स्टूडेंट के प्रॉब्लम आ रहे थे कि यार भैया हम आप आपकी जो पेड काउंसलिंग है वो कैसे इनरोल कर सकते हैं, राइट, मुझे मेरे रैंक पे क्या बेस्ट से बेस्ट डिजर्विंग कॉलेज मिल सकता है, क्योंकि ये आपकी फ्यूचर का सवाल है। आगे आने वाला चार साल भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट आपके लाइफ एंड आपके करियर पे करता है। तो अगर आपको मेरा पर्सनली नीड है और आप चाहते हैं कि यार आपके रैंक जो भी आए हैं उस पर आपको क्या बेस्ट से बेस्ट डिजर्विंग कॉलेज मिल सकता है, ब्रांच मिल सकता है, साथ ही में अगर आपको मेरा पर्सनल असिस्टेंट चाहिए थ्रू आउट your counselling, क्योंकि मैंने पिछले सालों में कई स्टूडेंट को गाइड किया है, मेरा खुद का चार साल का एक्सपीरियंस है और मैं खुद ए के टी यू में हूँ, तो मैं वो जो अंदर की चीज़ें है वो आपको अच्छे से बता सकता हूँ। एंड जो कॉलेजेस का अंदर का क्या प्लेसमेंट एंड क्या सिनेरियो होता है वो चीज़ें, चूँकि हमारे बहुत सारे दोस्त हैं जो जूनियर्स हैं ऑलरेडी पिछले सालों में हमारी पेड काउंसलिंग के थ्रू गए हुए हैं, वो सारा कुछ भी आपको मिल जाता है। तो अगर आपको नीड है तो आप हमारी हेल्प डेफिनेटली ले सकते हैं। और क्या लगता है आपकी आपको इसकी फ़ीस कितनी होगी, दो हज़ार तीन हज़ार? नहीं, ये केवल ट्रिपल नाइन रुपीज़ अभी के लिए है और जिसमें आपको पूरा मेरे साथ कॉल पे बात भी कर सकते हैं, WhatsApp chat support throughout your journey, मतलब स्टार्टिंग से लेके जो भी एक डेढ़ महीने काउंसलिंग होती है, एडमिशन, इवन एडमिशन के बाद भी अगर आपको कॉलेज में जाते हो वहाँ पे कोई गाइडेंस चाहिए तो भी आप हमसे ले सकते हो, वो भी फ्री, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, राइट। अगर हमारी पेड काउंसलिंग में आप ज्वाइन कर लेते हो तो। तो अगर आपका मन है तो आप केवल ट्रिपल नाइन रुपीज़ में ये सारे बेनिफिट्स को अवेल कर सकते हो। आपकी जो चॉइस फिलिंग की लिस्ट है, कैसे आपको बेस्ट से बेस्ट कॉलेज मिल सकता है, एंड ऑनलाइन सेशन भी करवाए जाते हैं, एंड बहुत सारी चीज़ें आपको मिल रही होती है। तो इसको ज्वाइन अगर आपको करना है तो नीचे आपको मैंने डायरेक्ट लिंक अब दे दिया है, आप उसके थ्रू जाकर तुरंत इनरोल कर सकते हैं। बात करते हैं कि यहाँ पे यार जैसे कि कोई स्टूडेंट का दो लाख रैंक है, तीन लाख रैंक है, चार लाख रैंक है, राइट। कई स्टूडेंट का मैंने देखा उनके रैंक तो यार मतलब पाँच छः सात लाख भी है, आठ लाख भी है। यहाँ पे मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि अगर आपकी रैंक कितनी भी है, ए के टी यू में अगर आप कोई भी अच्छा सा काउंसलिंग कराते हो और चॉइसेस को वाइजली फिलअप करते हो, जो कि एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी काउंसलिंग में। हो सकता है आपका रैंक पाँच लाख हो, बट अगर आपने लिमिटेड चॉइसेस फिलअप किया, टॉप के ही बस कॉलेजेस डाल दिए हैं, तो हो सकता है जो आप कॉलेज डिजर्व करते हो वो भी आपको ना मिले। हो सकता है आपके रैंक बहुत ही, मान लो कि किसी का रैंक एक लाख है, दो लाख है, बट उन्होंने केवल दस पंद्रह ही चॉइसेस डाला, वो भी टॉप के। तो हो सकता है आप जो कॉलेज डिजर्व करते हो वो आपको ना मिले, तो बाद में आप जाके रिग्रेट करोगे कि यार मेरे दोस्त को इतने रैंक पे अच्छा कॉलेज मिल गया बट मुझे क्यों नहीं मिला। तो ये जो गेम होता है ये होता है कि आपने अपने चॉइसेस को कैसे फिलअप कर रहे होते हो ए के टी यू काउंसलिंग में, या फिर जोसा में जा रहे हो, जोसा में मान लो कहीं भी चले जाओ, अभी I P U की काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है एंड न्यू दिल्ली की जो जैक काउंसलिंग होती है वो भी स्टार्ट हो गई है, एंड बहुत सारे ऐसे जो भी काउंसलिंग हो रहे होते हैं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है आप मेरे से पर्सनली कंसल्ट कर सकते हैं, ये मैंने आप लोगों के लिए बता दिया, जिससे कि यार कोई बच्चा बाद में ये चल के ना बोले कि यार मुझे प्रॉपर गाइडेंस ना होने की वजह से यार मेरा तो कॉलेज अच्छा नहीं मिला, मेरा जो डिजर्व मैं करता था वो चीज़ें नहीं मिला, या फिर मुझे काउंसलिंग में कोई प्रॉब्लम आ गए, कोई मिस्टेक्स मैंने कर दिया। तो मेरे रहते हुए यार ऐसा प्रॉब्लम किसी भी स्टूडेंट को नहीं आने वाला है। अगर आपको पर्सनली नीड है तो आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। Second thing is that A K T U में कई बार ऐसा देखा जाता है कि स्पॉट जो काउंसलिंग होती है अगर आप उसमें अवेयर रहते हैं तो कई बार कई लास्ट लास्ट रैंक पे भी आपको अच्छा अच्छा कॉलेजेस मिल जाता है, लेकिन उसमें जो एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है कि यार वो आपके लक के ऊपर डिपेंड करता है एंड कितनी वैकेंट सीट्स बचती है लास्ट राउंड में, वो चीज़ें मैटर करता है। जब मैं अपनी काउंसलिंग करा रहा था यार टू थाउजेंड नाइनटीन में, तो मैंने देखा हुआ था यार, चूंकि मेरा लास्ट मतलब आ, मैंने ऑलरेडी ड्रॉप लिया हुआ था, कोटा से मैंने प्रिपरेशन किया हुआ था, तो उस मोमेंट पे मेरे लिए कोई मतलब ये ऑप्शन नहीं था कि यार मैं स्पॉट काउंसलिंग तक के लिए वेट करूँ, क्योंकि ये एक रिस्की होता है। अगर आपको उस मोमेंट पे कोई कॉलेज नहीं मिलेगा तो कहीं ना कहीं आपका मतलब एक साल पूरा बर्बाद हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं आपके पास एक प्लान बी भी होना चाहिए अगर आप कहीं और काउंसलिंग करा रहे हो। एंड स्पॉट काउंसलिंग पे भी अगर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट में बता सकते हैं कि उसकी क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होती है, कौन कौन से रूल्स होते हैं, कौन सा स्टूडेंट उसमें एलिजिबल होता है, ये सारा कुछ अगर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए तो वो भी आप कमेंट में बता सकते हैं। एंड I will try कि यार उस पर भी आपको एक डेडिकेटेड वीडियो दे दिया जाए। हालांकि ये चीज़ मैंने आप लोगों को बता दिया कि आपकी काउंसलिंग अभी तक स्टार्ट नहीं हुई है, उसके रिगार्डिंग आपको परेशान नहीं होना है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार क्या कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करो, प्लेलिस्ट को जाकर देखो। ए के टी यू की मैंने डिटेल में बहुत सारी वीडियोस बना रखे हैं आपके डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर, पूरा क्या प्रोसीजर होता है, कितने स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं, फीस क्या लगती है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, बहुत सारी चीज़ें, राइट। और हाँ, अगर आपने टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो जाकर तुरंत ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जो भी क्विक अपडेट्स आती है आपकी काउंसलिंग के रिगार्डिंग, जिस पे वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं होता है, वो आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे टेलीग्राम चैनल पे इंस्टेंट मिल जाता है। आने वाले टाइम में भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ही वहाँ पे मिलता रहेगा, राइट, उसके कोई भी चार्जेस नहीं है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड अगर आपका कोई पर्सनल कोई डाउट हो जाता है कि यार भैया मेरे इतने रैंक आ रहे हैं, ठीक है, और मुझे कहीं और दूसरे काउंसलिंग में ये कॉलेज मिल रहा है, तो क्या मुझे ए के टी यू के लिए वेट करना चाहिए, क्या मुझे और बैकअप्स रखना चाहिए साथ में? प्राइवेट कॉलेजेस के बहुत सारे एडमिशन डायरेक्टली आपके हो रहे हैं जेईई मेन के थ्रू, या फिर हम बात करें आपका जो क्लास ट्वेल्व का मार्क्स है तो उसके रिगार्डिंग भी अगर आपको जैसे जो भी दिल्ली एन सी आर के हैं, नोएडा के हैं, गाजियाबाद के हैं, ठीक है, तो इन सब के रिगार्डिंग भी आप चाहें तो हमारी पर्सनल हेल्प ले सकते हैं इंस्टाग्राम पे फॉलो करके। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।